वीडियो में बात करेंगे TNPL के होने वाले हमारे एक और हाईली प्रॉफिटेबल मैच की, जिसमें आपको हमारी बड़ी विनिंग देखने को मिलेगी। ये हमारा दूसरा जैकपॉट मैच है। कल दो मैच हुए थे, उसमें भी हमने अल्ट्रा क्लीन स्वीप किया, मैं आपको वो भी दिखाऊंगा। कुछ टी टेन मैचेज हमने कवर किए थे, आजमान टी टेन, उसमें भी हमने क्लीन स्वीप किया। स्क्रीन पे आपको हमारा Telegram Channel दिखाई दे रहा है। मैं लास्ट से चलता हूँ ताकि आपको सारी बातें क्लियर होंगी। ये आजमान टी टेन का लास्ट मैच है जो रात में साढ़े बारह बजे हुआ था। टीम का कॉम्बिनेशन देख सकते हो, ये हमारी विनिंग देख सकते हो। आसानी से हमने यहाँ पे क्लीन स्वीप किया, अड़तालीस हज़ार लगा करके एक लाख अड़तीस हज़ार रुपये की विनिंग की, नब्बे हज़ार का लगभग हमने प्रॉफिट कमाया। मेंबर्स की विनिंग इसमें आप देख सकते हो, इन्होंने भी सत्रह हज़ार लगा करके लगभग चालीस हज़ार विन किया, बाईस हज़ार का प्रॉफिट हुआ। यहाँ पे देख सकते हो इनकी विनिंग सोलह हज़ार लगा करके पैंतीस हज़ार विन किया, उन्नीस हज़ार रुपया प्रॉफिट हुआ। कुछ मेंबर्स की विनिंग हम यहाँ पे शेयर करते हैं। हमारी विनिंग उसका हमने कुछ स्क्रीनशॉट यहाँ पे डाला हुआ है, ये देख सकते हो पॉइंट्स का काफ़ी अच्छा खासा डिफरेंस है ज़्यादातर लीग में। ऊपर चलते हैं, अब यहाँ पे बात कर लेते हैं आजमान टी टेन का एक और मैच हमने कवर किया था सी एच के और ए जे एच के बीच में, इसमें भी हमने अल्ट्रा क्लीन स्वीप किया। यहाँ पे देख सकते हैं मेंबर्स की विनिंग दस हज़ार लगा करके चालीस हज़ार, उनतीस हज़ार पाँच सौ का प्रॉफिट। इन्होंने छः हज़ार लगा करके उन्नीस हज़ार, तेरह हज़ार रुपया प्रॉफिट। इस तरीके से Dream11 और Vision11 दोनों में विनिंग हुई। अब बात करते हैं कल जो दो मैच था TNPL का, उसकी विनिंग की। दोनों मैच कवर किए गए थे, इसमें हमने ज़्यादा इन्वेस्टमेंट किया था, पैंसठ हज़ार का इन्वेस्टमेंट, एक लाख पचासी हज़ार रुपये की विनिंग, एक लाख उन्नीस हज़ार रुपया प्रॉफिट हमने कमाया। कुछ लीग का स्क्रीनशॉट हमने डाला है, पॉइंट का अच्छा खासा डिफरेंस है, ग्यारह हज़ार लगा करके चालीस हज़ार हमने विन किया था इस वाली लीग में। इस वाली लीग में देख सकते हो छब्बीस सौ पच्चीस वाली है दस हज़ार। तो इस तरीके से कुछ लीग के स्क्रीनशॉट हमने डाले हैं। कैप्टन ने अच्छा परफॉर्मेंस किया, वाइस कैप्टन ने भी तीन विकेट लिए। प्लस यहाँ पे एस भाटी हमारी टीम में थे जो कि मैक्सिमम अपोनेंट्स के पास नहीं थे। प्लस औसिक श्रीनिवासन को हमने नहीं लिया था, हमने डी फेरेरियो को लिया था जिन्होंने ज़्यादा पॉइंट्स दिए। बाकी टीम का कॉम्बिनेशन आपके सामने है। मेंबर्स की भी हमने यहाँ पे विनिंग डाली है कुछ मेंबर्स की। यहाँ पे देख सकते हो ये जो मैंने अभी दिखाया था ये TNPL वाली विनिंग थी, और उसके बाद हमने टी टेन की भी दिखाई थी, छः हज़ार लगा के उन्नीस हज़ार एंड यहाँ पे इन्होंने एक हज़ार लगा करके तीन हज़ार। और भी है, लाखों में इन्वेस्टमेंट करने वाले भी मेंबर्स हैं। आगे चलते हैं। TNPL का कल जो मैच नंबर तीन हुआ था सवा तीन बजे से, उसमें भी हमने छप्पन हज़ार का इन्वेस्टमेंट करके दो लाख की विनिंग की, एक लाख तिरालीस हज़ार रुपया प्रॉफिट हुआ। कुछ लीग इसमें कैंसिल हो गई थी। यहाँ देख सकते हो कितनी आसानी से हमने यहाँ क्लीन स्वीप किया, ग्यारह हज़ार लगा करके चालीस हज़ार वाली लीग हमने शेयर की और लगभग सेम अपोनेंट थे सभी लीग में। टीम का कॉम्बिनेशन देख सकते हो, हमारे टीम में सी हरि निशांत, राजा गोपाल, डी सुधन, प्लस यहाँ पे सबसे खास बात एस एम प्रसाद थे और पोइया मोजी थे, जिनका सिलेक्शन परसेंटेज बहुत ही कम था, दो परसेंट तीन परसेंट का इन दोनों प्लेयर का सिलेक्शन था। केवल हमने ही विन नहीं किया, मेंबर्स ने भी विन किया। ग्यारह हज़ार लगा करके सैंतीस हज़ार, छब्बीस हज़ार रुपया प्रॉफिट हुआ। यहाँ देख सकते हो इनको दस हज़ार लगा के चालीस हज़ार, उनतीस हज़ार पाँच सौ का प्रॉफिट, ग्यारह हज़ार लगा करके अड़तीस हज़ार, दो हज़ार लगा करके छः हज़ार, दस हज़ार लगा करके चालीस हज़ार, इस तरीके से विनिंग की। कुछ और मिसलेनियस मैचेज हमने पहले कवर किए थे, एक लंकाशायर हैम्पशायर का टेस्ट मैच जो काउंटी वगैरह चल रहा है, उसमें भी मेंबर ने विनिंग की है। देख सकते हो तेरह परसेंट का सिलेक्शन है, इनका नौ परसेंट का सिलेक्शन है, इनको हमने टीम में लिया था। चौदह हज़ार लगा करके चालीस हज़ार, पच्चीस हज़ार का इनको प्रॉफिट हुआ। यहाँ पे टीम आप देख सकते हो, टीम भी हमने शेयर की होगी, ये देखो यहाँ पे टीम है। तो वो जो लो सेलेक्टेड प्लेयर थे उनको हमने अपनी टीम में लिया हुआ है। इसके अलावा एक और मैच कवर किया गया था, यहाँ पे देख सकते हो आसानी से हमने इस वाले मैच में भी क्लीन स्वीप किया। तीन हज़ार लगा करके दस हज़ार, सात हज़ार का प्रॉफिट, ये स्क्रीनशॉट है। तो हम सोच समझ करके इन्वेस्टमेंट करते हैं, ऐसा नहीं कि हमको लॉस नहीं होता है, लॉस भी होता है, वो भी शेयर किया जाता है, बट आपको लिमिट में हमेशा इन्वेस्टमेंट करना होता है। इस मैच की बात की जाए, उसी कोयम्बटूर के ग्राउंड में खेला जाएगा जहाँ की एक बैटिंग पिच हमको देखने को मिली। दोनों टीम की बात की जाए तो एक तरफ है Chepauk Super Gillies जो कि TNPL के इतिहास की सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल टीम है। तीन बार इंडिविजुअली इन्होंने TNPL की ट्रॉफी जीती है, एक बार संयुक्त रूप से पिछले साल जीती थी। ITT की बात करें, पहला मैच ये हार के आ रही है, ये पहला मैच आसानी से जीत के आ रही है। ठीक है, कोयम्बटूर में जो मैचेज होते हैं बैटिंग पिच है और स्पिनर्स को यहाँ पे अच्छी खासी मदद मिलती है, ये सब आप रीड कर लेना। यहाँ पे देख सकते हो जो लास्ट मैच यहाँ पे खेला गया था 217 CSG ने बनाया था, सलीम स्पार्टन्स ने इसको चेस नहीं कर पाई थी, बहुत ज़्यादा स्कोर बनाया था CSG ने। तो CSG इस पिच पे अच्छा करती है, आठ विकेट पेसर, पाँच विकेट स्पिनर। कल भी एक मैच हुआ था इस वेन्यू पे, जो चार मैचेज हुए इस सीजन वो आप देख लेना। ठीक है, ये जो ITT वाला मुकाबला है, ITT देखो कितनी बुरी तरीके से हारी थी, 179 इन्होंने बनाया तो ये 109 पे ही ऑल आउट हो गई थी, अच्छा परफॉर्मेंस नहीं था। वहीं CSG की अगर बात की जाए 217 बना करके एक सौ पैंसठ पे ही इनको रोक दिया था। एंड यहाँ पे कल जो दो मुकाबले इस वेन्यू पे हुए लो स्कोरिंग हुए, मतलब अभी तक जो है हाई स्कोरिंग गेम हो रहे थे। पहले इनिंग में यहाँ 179 बना, यहाँ 217 बना, लेकिन यहाँ पे 126 बना, यहाँ 129 बना के चेस कर लिया, यहाँ 120 बना, 122 बना के चेस कर लिया। ठीक है, तो लो स्कोरिंग गेम भी यहाँ हो रहे हैं। अब यहाँ पे देख लेते हैं आगे की कहानी। यहाँ पे सबसे इम्पॉर्टेंट है कि आपको CSG के फेवर में टीम बनानी है, बहुत मजबूत टीम है। बाबा अपराजित उनतीस रन दो विकेट लास्ट मैच में लेके आ रहे हैं, रिसेंट फॉर्म बहुत ही तगड़ी है, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से पॉइंट के सामने है। इसके बाद आगे चलते हैं प्लेयर्स बैटल देख लेते हैं। तो प्लेयर्स बैटल काम आती है ग्रैंड लीग की टीम बनाने में, लेकिन फिर भी कुछ प्लेयर हैं जैसे मणिगंधन ग्यारह बॉल में दो बार आउट कर चुके हैं एस यादव को, संजय यादव को। संजय यादव एक शानदार ऑलराउंडर है एंड लास्ट मैच में भी हमने इनको वाइस कैप्टन बनाया था, आसानी से हमने विनिंग की थी।
सिलम बरसन ने दो बार दो बार आउट किया है छः बॉल में रहेजा को। रहेजा ने लास्ट मैच में हमको विन करवाया था, आसानी से हमने क्लीन स्वीप किया था, किसी के पास नहीं थे। लोकेश राज सत्रह बॉल में दो बार आर विवेक को आउट किया है, ठीक है। तो आर विवेक काफ़ी अच्छे हार्ड हिटिंग बैट्समैन है, लास्ट मैच में फ्लॉप रहे थे। दोनों टीम के हेड टू हेड मुकाबले की बात कर लेते हैं जो लास्ट सीजन हुए थे। सीएसजी ने 133 बनाया, इसको भी डिफेंड कर लिया। तो आप समझ सकते हो किस किस लेवल की ये टीम है। अगर सीएसजी की टीम पहले बैटिंग करती है तो आपको ज़्यादा बैट्समैन भी लेने होंगे क्योंकि रन ज़्यादा बनाएगी। आईटीटी की टीम पहले बैटिंग करती है तो फिर आपको क्या करना है कि बॉलर्स ज़्यादा लेने हैं सीएसजी के और उनको भी आप सीवीसी बना सकते हो। You Sasidev 45 run, Radha Krishnan ने 24 बनाया, साई किशोर ने 19 रन 4 विकेट, ठीक है। रहेजा ने 11 रन और दो विकेट मणिगंधन ने लिए। इसके अलावा एक और मैच हुआ, यहाँ 175 बनाया, यहाँ भी डिफेंड कर लिया, बहुत ही बुरी तरीके से हराया यहाँ भी। पेरिया स्वामी ने दो विकेट, हरीश कुमार ने एक विकेट। यहाँ 193 बनाया, यहाँ पे आईटीटी की टीम ने जीत हासिल की और 194 के टारगेट को डिफेंड कर लिया, बड़ा स्कोर खड़ा किया था। हरीश कुमार ने दो विकेट, यू शशिदेव ने तेईस रन, यहाँ 110 बनाया, आसानी से यहाँ पे सीएसजी ने चेस कर लिया। साई किशोर ने पाँच विकेट और सतीश ने छब्बीस रन एक विकेट। तो साई किशोर का नाम कई जगह पे आ रहा है। आगे चलते हैं, रिसेंट पाँच मैच की बात की जाए तो यहाँ पे पाँच में से चार मैच जीता है सीएसजी ने, एक नो रिजल्ट रहा है, यानी सभी जीते हैं लास्ट के पाँच में इन्होंने। अगर ये नो रिजल्ट नहीं होता तो हो सकता है जीत गई होती। यहाँ पे दो मैच लगातार हार के आ रही है आईटीटी की टीम, इसके अलावा एक मैच यहाँ भी हारा है। अब सीएसजी की प्लेइंग इलेवन की बात करते हैं तो यहाँ पे जगदीशन ने पैंतीस की इनिंग खेली थी, अच्छी फॉर्म में लग रहे थे। पी रंजन पॉल ने तो 88 रन की बहुत शानदार पारी खेली। पिछले मैच में हमने इनको प्राइम मेंबर्स को दिया था लेकर के, उसमें इन्होंने इनकी वजह से काफ़ी बड़ी विनिंग की, मिनी ग्रैंड लीग तक इन्होंने विन किया आसानी से। बाबा अपराजित ने चार ओवर करते हैं ये हमेशा, कैप्टन की नंबर वन चॉइस है। संजय यादव ने बॉलिंग नहीं कराई थी, बट ये कराते हैं, लास्ट मैच में नहीं कराई थी। तो यहाँ देख सकते हो दो विकेट यहाँ लिया है, एक विकेट यहाँ लिया है। एस हरीश कुमार एक और शानदार ऑलराउंडर है, बैटिंग से उतना खास नहीं कर पा रहे हैं, उतना मौका नहीं मिल रहा है, टॉप ऑर्डर ही अच्छा कर रहा है। ये बॉलिंग बैटिंग दोनों अच्छी करते हैं। Are Satish as a batsman खेलते हैं, बैटिंग ऑलराउंडर है, तो कभी कभी पार्ट टाइम बॉलिंग कराते हैं। आगे चलते हैं। इसके बाद यहाँ पे यू शशिदेव है, वैसे तो टॉप ऑर्डर में ये बैटिंग करते हैं, लेकिन लास्ट मैच में काफ़ी नीचे उतारा गया था तो खेलने का मौका नहीं मिला ज़्यादा। सिलम बरसन है, एक शानदार बॉलर है, चार ओवर करा रहे हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे। यहाँ तीन विकेट, दो विकेट, दो विकेट। राहिल शाह इनके एक और इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, लास्ट मैच में इनका ओवर काट लिया गया था, अदरवाइज इनको भी विकेट्स मिल जाता। रामलिंगम रोहित फ्लॉप रहे थे, बट प्लेयर काफ़ी अच्छे हैं, देख सकते हो तीन तीन विकेट, दो बार, एक बार दो विकेट, इस मैच में अच्छा कर सकते हैं। रॉकी भास्कर को यहाँ पे लास्ट मैच में बॉलिंग दे दी गई थी, जिसकी वजह से राहिल शाह का ओवर काट लिया गया था। तो इन्होंने इसलिए भी विकेट ले लिया क्योंकि टीम ऑलरेडी हार चुकी थी आई सामने वाली जिनके साथ मैच हो रहा था, इस वजह से इनको विकेट मिल गया। तो आप चाहो तो ले सकते हो इनको। इसके बाद यहाँ पे बेंच पे कुछ प्लेयर हैं, टी लोकेश राज अगर खेलते हैं तो अच्छे प्लेयर हैं, इम्पैक्टफुल इनिंग खेलते हैं। संतोष शिव ने कुछ कुछ अच्छी इनिंग खेली है, अदरवाइज कुछ खास नहीं है। एंड इसके अलावा बात करते हैं ITT की, तो सार रहेजा ने तैंतीस रन की इनिंग खेली थी, अच्छी बैटिंग की थी। एन एस चतुर्वेद भी शानदार प्लेयर है, लेकिन लास्ट मैच में जल्दी आउट हो गए थे। इनका रिकॉर्ड अच्छा है सेवेंटी फाइव, बड़ा स्कोर खड़ा करते हैं। के विशाल वैद्य यहाँ पे हैं, ये भी अच्छे प्लेयर है बट फ्लॉप रहे थे। यहाँ एटी फोर बनाया है, फोर्टी नाइन, फोर्टी फाइव। विजय शंकर इनके मेन ऑलराउंडर है, बैटिंग इनकी नहीं आई थी बट बॉलिंग से इन्होंने चार ओवर किया था, तो ये कैप्टन की ये भी चॉइस हो जाते हैं। और बैटिंग तो अच्छी करते ही हैं, गुजरात के लिए खेलते हुए काफ़ी अच्छी फॉर्म में थे। साई किशोर भी बैटिंग बॉलिंग अच्छी करते हैं और ख़ुद कैप्टन है टीम के, तो डेथ ओवर में आते हैं, इनको विकेट्स ज़्यादा मिल सकते हैं और हेड टू हेड में इनका नाम भी काफ़ी जगह है। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है। एस गणेश मत लेना। बी अनिरुद्ध नीचे बैटिंग आ रही है, अदरवाइज लेने लायक प्लेयर है, अच्छे प्लेयर है। आर विवेक भी शानदार प्लेयर है, देखो यहाँ पे इम्पैक्टफुल इनिंग खेलते हैं, देख सकते हो। बॉलिंग भी पार्ट टाइम कराते हैं बट यहाँ पे रिसेंटली नहीं कराया है। इसके बाद यहाँ पे अजीत राम है, अजीत राम को आप ट्राई कर सकते हो, ये भी शानदार बॉलर है, तीन ओवर किया था। इनकी बात की जाए चार ओवर में एक विकेट लिया था और पेरिया स्वामी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। बेंच पे कुछ प्लेयर हैं, मणिगंधन भी विकेट टेकिंग बॉलर है, यानी CSG के पास बहुत सारे ऑप्शन हैं। CSG के पास बहुत सारे ऑप्शन हैं और ये ITT की टीम है। ITT में जो ऑप्शंस हैं आप उनको ये मत सोचना कि CSG के प्लेयर को ये आउट कर लेंगे, ठीक है, बहुत कम चांस है, बट ऑप्शंस इनके पास भी काफ़ी है। इन्होंने भी विकेट्स लिए हैं, त्रिलोक नाग भी अच्छे बॉलर हैं, तो यहाँ पे ये सभी बेंच पे प्लेयर हैं। अभी मैं आपको दो एप्लीकेशन की टीम बना के दिखाऊंगा, एक Dream11 की, एक Vision11 की, ठीक है। बट आपको टीम कॉपी नहीं करना है, आपको सिचुएशन के अकॉर्डिंग टॉस में कौन टॉस जीती टीम, वहाँ पे क्या पिच रिपोर्ट आ रही है, वो सब देखते हुए आपको टीम में चेंजेस करने हैं। ये दोनों आपके लिए मस्ट पिक है। तुषार रहेजा ने अच्छा किया था बट यहाँ पे CSG की टीम सामने है तो हो सकता है जल्दी आउट हो जाए। यहाँ पे मैंने संजय यादव को लिया है, वैसे यू शशिदेव अच्छे प्लेयर है लेकिन बैटिंग नीचे आई थी, इनको लेना नहीं है आपको। के विशाल वैद्य अच्छा कर सकते हैं, बी अनिरुद्ध सीताराम भी अच्छा कर सकते हैं, ये सभी अच्छे प्लेयर हैं बट फ्लॉप रहे थे। एन चतुर्वेद ओपनिंग करने आ रहे हैं, बहुत शानदार बैट्समैन है, ये सभी डिफरेंशियल पिक है। बाबा पराजित, विजय शंकर, एच एस कुमार और इनको मैंने लिया है, इन्होंने काफ़ी अच्छी बॉलिंग कराई थी। वैसे आर विवेक भी अच्छा ऑप्शन है तो इनको कंसिडर कर सकते हो। यहाँ से Silambarasan, are Sai Kishore, B Rocky और एम अरुल। यहाँ पे एक चेंज आप कर सकते हो कि बी रॉकी को हटा करके यहाँ पे राहिल शाह को भी ले सकते हो, शानदार बॉलर है। और यहाँ पे रामलिंगम रोजी रोहित भी हैं, ये भी अच्छे बॉलर हैं, इनको भी ट्राई कर सकते हो। फ़िलहाल के लिए मैं यहाँ पे इनके साथ ही जा रहा हूँ, ठीक है।
सीवीसी की बात की जाए, बाबा अपराजित नंबर वन चॉइस है। मजबूत टीम के प्लेयर को कैप्टन बनाना ज़्यादा अच्छा रहता है। विजय शंकर तो इंटरनेशनल प्लेयर है, ये भी है, तो ये दोनों को ही ज़्यादातर लोग सीवीसी बनाएंगे, ठीक है। और ऑप्शन की बात की जाए, संजय यादव का ऑप्शन है, हरीश कुमार बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट देंगे। कुछ लोग इनको भी बनाएंगे, कभी-कभी बड़ी इनिंग खेल जाते हैं और लास्ट मैच में जैसा इन्होंने 80 प्लस खेला था, लोग इनको भी बना सकते हैं। आर साई किशोर भी एक अच्छा ऑप्शन है। बात करते हैं विजन 11 की टीम की। दोनों सेम विकेट कीपर मैंने रखे हैं। यहाँ पे तीन बैट्समैन लेना है तो संजय यादव तो इंपॉर्टेंट है ही आपके लिए, जो मैंने Dream11 में भी लिया था। टॉप ऑर्डर के दो बैट्समैन मैंने लिए हैं ITT की तरफ से, के विशाल वैद्य और एन एस चतुर्वेद, दोनों टॉप ऑर्डर में बैटिंग करते हैं। यहाँ पे इनकी जगह पे बी अनिरुद्ध सीताराम को भी आप ले सकते हो, ठीक है। एंड यहाँ पे बाकी जो प्लेयर हैं काफ़ी नीचे बैटिंग करने आते हैं। ये तीन ऑलराउंडर तो मस्ट हैं आपके लिए, बाबा अपराजित, विजय शंकर और एस एच कुमार। बाकी यहाँ पे मैंने Dream11 में इनको लिया हुआ था, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स से अच्छे बॉलर लगे थे मेरे को। आर साई किशोर इंपॉर्टेंट है और एम अरुल, इन दोनों को तो आपको लेके चलना है। अब एक और प्लेयर जो आपको लेना है, मैं ऑप्शन बता देता हूँ, सिलम्बरसन का है, राहिल शाह का है। इसके अलावा मणिगंधन को भी लोगों ने लिया है, बट मैं रिकमेंड नहीं करूँगा इस मैच के लिए। CSG के बॉलर लेना आपके लिए ज़्यादा बेटर है, तो बी रॉकी को आप यहाँ ले सकते हो। डेथ ओवर में आए थे, विकेट टेकिंग बॉलर मेरे को लगे। कैप्टन वाइस कैप्टन की वही सेम चॉइस है, नंबर वन चॉइस ये है, नंबर दो पे ये हैं, इन्हीं को लोग सीवीसी बना के आने वाले हैं। कुछ लोग इनको बनाएंगे लेकिन ये बॉलिंग नहीं कराते हैं तो रिस्की रहेंगे, और विकेट गिरेगा ही गिरेगा ITT का, तो विजय शंकर की इस बार बैटिंग भी आएगी। एन जगदीशन है, एन जगदीशन को बना सकते हो एंड इनको भी बना सकते हो, बट रिस्की रहेंगे। जो प्लेयर बॉलिंग बैटिंग दोनों करता है इंपॉर्टेंट है, एस एच कुमार को भी आप बना सकते हो। अब बात करते हैं पेड मेंबरशिप की। ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है nine one four zero two double three four seven four. इसके अलावा और कहीं भी आप हमसे कांटेक्ट नहीं कर सकते हो। आ, बहुत सारे मार्केट में फ्रॉड चल रहे हैं, आपको उससे बचना है। हमारा चार्ज मार्केट में सबसे ज़्यादा हाई है। बजट हो तभी हमसे पेड मेंबरशिप के लिए कांटेक्ट करना, अदरवाइज़ वीडियो बनाया जा रहा है उसको देख के टीम बनाइए। और बहुत ही कम बजट है, स्टूडेंट हो, कहीं ऐसी जगह जॉब कर रहे हो जहाँ ज़्यादा सैलरी नहीं है, तो फैंटेसी गेम से जितना दूर रह सको उतना आपको रहना चाहिए, आपके लिए बेटर है। हमेशा आपको लिमिट में इन्वेस्टमेंट करना है, आपको जीतने से कोई भी नहीं रोक सकता है। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। आपका होस्ट है दोस्त Ankur signing out, bye bye.